चलो जी खाना वाना खा लिया हो चाइवाई पेली हो तो एक next topic कर लेते हैं इम्यून सिस्टम की बात करते हैं तो हम जानते हैं कि हमारी बोड़ी के पास कुछ ऐसा है जो हमें बिमारी से बचाता है हर पल हर समय इस टाइम भी बहुत कुछ चीजे ऐसी हैं जो हमारे शरीट के अंदर एंटर करने कोश्च कर रही हैं और जो शयाद हमें नुक्सान पहुंशा दें बैक्टिडिया वारसे या फिर धोल मिट्टी के कंड भी इनसे लड़ने के लिए हमारे पास एक गजब का सिस्टम है जिसे हम बोलता है मतलब innate immunity इसी innate immunity के अंदर हम बात करते हैं first line of defense की और साथ में second line of defense की बैजो कुछ भी चीज़े हमारे शरीर के बाहरी हिस्सों में है मतलब जिनको सबसे पहले पार करना जरूरी है microbes के दुआरा हमारी body के अंदर एंटर करने के लिए उन सब को हम लोग first line of defense में लेके आते हैं जैसे कि skin हो गया, mucos हो गया, lysogym या फिर gastro urinary system में secretions आपकी skin की pH, microflora तो second line of defense आता है इसके बाद अगर किसी करन्ट से कोई pathogen इस first line of defense को पार कर जाए तो उसका सामना होता second line of defense से जो कि हमारे skin के just नीचे है आम तोर पर यहां non specific immune system की cell होती है जिन के अंदर natural killer cells, macrophages, dendritic cells और इस तरह की बहुत सारी ore cells वो cells जो हमारे primary immune response में role भी निभाती है inflammation cause करने के लिए phagocytosis के लिए दूसरी type की immunity है जो हमारे पास बचपन से तो नहीं है मतलब जब से हमें पैदा हुए तब से हमारे साथ नहीं है लेकिन वक्त के साथ साथ हमने उसे acquire किया है या कह दीजे कि specific immunity यह immunity इतनी specific है कि यह एक virus को दूसरे virus से distinguish भी कर सकती है B cell और T cell की कहानी सारी acquired में है हाँ हम acquired की यह बात भी करते है कि हमें वो किस तरीके से मिली क्या वो practical तरीके से हमारे पास थी या फिर हमने उसे बाद में किसी artificial तरीके से apply किया माल लिजे किसी को बिमारी हुई उस बिमारी को देख करके उसके अंदर immunity की memory generate हो गई तो हम इसे natural कहते हैं लेकिन जब हम लोग vaccine का अस्तेमाल करते हैं immunity खड़ी करने के लिए तब उसे artificial कहते है natural भी दो तरह की होती है एक है passive और एक है active जहां passive का मतलब है कि बिमारी किसी और को ही और आपके अंदर immunity आ गई जैसे कि जब मा प्रेगनेंट है अगर मा को कोई disease natural तरीके से होती है और उसे बनने वाले antibodies fetus को मिलते है या फिर बाद में पैदा हुए बच्चे को मा की दुद के दुवारा तो इसे हम बोलते है natural passive लेकिन जब भी बिमारी कभी हमें होती है और हमारा ही immune system हम उसको पैचान करके immunity generate करता है तब उसे बोलते हम लोग active similarly artificial भी दो तरह का है passive या फिर active आप माल लेजिए vaccine आपको दी गई और आपके अंदर immunity generate होई तब तो हम उसे active कहेंगे लेकिन अगर vaccine बनाने के लिए हमने antigen को दिया है किसी घोडे को और उस घोडे के अंदर antibodies create किये गए और उस antibody का इस्तेमाल किया गया आपको treat करने के लिए तब इसे करते हैं हम लोग artificial पैसे में तो भाई कभी ऐसा मुका आया life में कि कि किसी डॉग ने तुमें काट लिया काटने का डर जहां उसकी bite का होता है तो वहाँ चोद इंजेक्शन का भी डर होता है हाला कि आजकल चोद इंजेक्शन के dose नहीं होते है बट तुम जर्नली क्या करते हो जैसे डॉग ने bite किया तो उसके बाद कहा भागते हो किया अपने गली नुकड में पाए जाने वाले डॉक्टर के पास या फिर medical store पर वैक्सिन खरीदने के लिए या फिर सरकारियस बता लो क्योंकि अगर मान लो जिस कुते ने तुमें काटा है उसके लार में रैबिस के वाइरस थे तो भाई ये वाइरस तो जैसे ही डॉग ने डात मारे तुमारी फर्स्ट लाइन सेकंड लाइन को पार करके सिधा ब्लड में उसने इंजेट कर दिये वो वाइरस ये वाइरस नवर सिस्टम पे टेक करते है और आम तो पर नवर सिस्टम में घुश के बैठ जाते हैं हो जगता है तभी अपना असरा दिखाना शुरू करते हैं या फिर साल भर बाद या फिर पांस साल बाद लेकिन ये मामते हैं कि बाइट से लिकर करके अगले 24 गंटे के अंदर ये वाइरस को उसने कोश करेगा आपके नवर सिस्टम में और इस ताइम इस वाइरस को रुखने का एक ही रास्ता है कि आपकी बोडी में एंटी बोडी हो ऐसे एंटी बोडी जो वाइरस से बाइंड कर जाएं और इस वाइरस को अपने रिसेप्टर से बाइंड करने ना दें इसे हम लोग बोलते हैं neutralization लेकिन आपकी body के अंदर तो ये antibody बने में रखे नहीं न इसलिए जो पहला vaccine होता है सबसे पहला जिस आप vaccine कहते हैं भी वो vaccine होता नहीं है वो anti-sirum है इसके अंदर antibodies है अब ये antibodies हमारे पास आते हैं घोडों से ऐसे घोड़े जो दोड़ने के लायक नहीं बचे हैं उन घोड़ों के अंदर rabies virus के antigens हम inject करते हैं आम तोर पर killed rabies होता है और उस virus को पचान करके घोड़े का immune system antibody create करता है बाद में उनी antibodies को select करके हम लोग इस पहले injection के रूप में market में बेशते हैं अब क्योंकि ये बनाने वाली process काफी महंगी पढ़ती है इसलिए हर medical store पर इस चीज़ नहीं मिलती हैं लेकिन हर शहर के अंदर एक jailer अस्पताल वहाँ ये provide किर जाती है आम तोर पर free of cost इसलिए पहला injection वहीं मिलता है आम तोर पर ये पहला anti serum वाला injection ये medical store पर नहीं मिलने वाला इस पहले injection के दर वो antibodies है जो आपको उस virus के infection से बचा सकते हैं इसलिए कि 24 घंटी के अंदर पहला टिका लगना जरूरी है ये पहला टिका वो नहीं है जो बाद में मिलेंगे ये anti serum है अब क्योंकि ये horse का बना हुआ है तो antibodies horse के type के हैं इसलिए इस anti serum को सीधा body management करने से पहले एक allergy test भी होता है जिसमें चेक करते हैं कि कहीं आपका immune system घोडे के antibody के against तो काम नहीं करना शू कर दे और एक बार आपने pass कर लिया पहली vaccine ले ली तो उसके बाद की जो vaccine है वो normal vaccines है जिसमें rabies का virus killed form है और ये virus आपको नुकसान ही पहुचाएगा लेकिन आपकी immunity को खड़ा करेगा जब भी आपकी body के अंदर कभी कोई virus enter करता है तो उस virus को पैचान करके immunity खड़ी करने में 5 से 14 दिन लग आते हैं इसलिए शुरुवात के पहले 24 घंटे में infection रुखने के लिए बाहर से में antibody प्राइड कराने पड़ते हैं तो अब ध्यान से देखो जहां सबसे पहला वाला anti serum जो आपको दिया गया है ये artificial है लेकिन आपकी body में ये immunity generate नहीं हुई थी ये घोडे में generate हुई थी और इसलिए ये है passive लेकिन इसके बाद जो दूसरी vaccine दी जाएगी जिसमें killed virus available है आपकी body में virus को inject करेंगे artificially और आपकी body पहचान करके उसके against immunity generate करेगी अगले 14 दिन के अंदर तो ये active method है artificial active immunity चलिए आगे देखते हैं immune system के सारे component अब चाहे वो B cell हो या T cell हो कहीं तो बनते होंगे कहीं रहते भी होंगे कहीं काम भी करते होंगे जैसे हमारे blood की कहानी RBC को travel कराने के लिए है oxygen, nutrition को transport करने के लिए यहां हम लोग security system में पढ़ते हैं तो स्वेम इसी के जैसा एक parallel system और भी है जैसे हम लोग lymphatic system कहते हैं RBC उसके अंदर move नहीं करती लेकिन यह WBC के लिए special है और यहीं पर lymph nodes होते हैं जहां actually में B cell और T cell antigen को पचानती हैं और उनके against activate भी होती है यह system पूरे शरीर में फैला हुआ है सेम वैसे जैसे कि हमारे भारत की सैनाए अपने सैनिकों को border तक भेज़ती हैं तो border के ऊपर खड़े नहीं होते border के पास में cants हैं barracks हैं या फिर check post हैं जहां पर हमारे सिपाही duty कर रहे होते हैं जब भी कभी कोई antigen वहां से गुजरेगा तो उसे पैचान लेंगे और उसके against response पैदा करेंगे सेम ऐसे यह मान लिजे कि आपकी body में भी जगे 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 check post हैं जगे जगे barracks हैं जहां आपके सिपाही रहते हैं antigen को देख करके अपने आपको तयार करते हैं और उससे लड़ने का महौली बनाते हैं यसे lymphatic system को हम लोग दो पार्टें बाट लेते हैं जिसमें primary lymphatic organs आते हैं जैसे कि bone marrow और thymus तो फिर secondary organs भी आते हैं secondary organs जहां लड़ने की जगे है तो primary organs वो जगे है जहां हमारे commandos यह हमारे special cells तयार की जाती हैं वैसे मैसे जैसे कि Indian Military Academy हमारे army के लिए जवान तयार करती है तो सिम ऐसे ही bone marrow वो जगे है जहां B cell तयार की जाती है और thymus वो जगे है जहां पर T cell रड़ी होती है हलाकि T cell bone marrow में ही पैदा होती है लेकिन उनका जो training school है वो thymus है B cell का जनम भी bone marrow में होता है और उनकी training भी वही bone marrow के अंदर ही होती है वैसो तो immune system को समझने के लिए बहुत को जानना बहुत ज़रूरी है लेकिन फिलहाल के लिए हम लोग ये जान लेते हैं कि B cell का activation कैसे होता है और उससे बनने वाले effector molecules क्या-क्या काम करते है हमारी body के immune system में adaptive immune response बहुत important role play करता है और ये specifically antigens को पैचान करके उनको हमारी body से साफ करने में help करता है adaptive immune response के सबसे important component में से है B cell और B cell कैसे activate होती है ये हम समझने वाले bone marrow में B cell generate होती है hematopoetic stem cell से process का नाम है hematopoesis वहाँ जो B cell mature होगी उस B cell के पास अपने खुद के काफी सारे receptors होते है और क्योंकि अभी तक इस B cell ने कोई antigen देखा नहीं है इसलिए इसे हम लोग 19 B cell के होते है इसके surface पर membrane में लगे हुए membrane bound IgD, IgM ये दोनों antibody होते है इसके लावा कुछ और receptors भी है जैसे कि CR2, Igα, Igβ, कुछ SRC family kinase जैसे के lin, fin और BLK MSC1, MSC2 और PRR इन सभी molecules में से IgD, IgM, Igα, बीटा इनको मला करके हम लोग BCR कहते है यही वो कम से कम molecules हैं जो antigen को पचान करके B cell को activate करेंगे MSC1 सभी दरे की nucleated cells पर पाया जाता है चाहे वो कोई भी cell हो MSC2 के वोल antigen presenting cell में पाया जाता है और B cell भी antigen presenting cell ही के डिगरी में आती है CR2, complement का receptor है और खास वोड़ से यह complement 3D को पचानता है Complements, antibody की तरह के molecule हैं जो हमारे serum में या plasma में पाया जाते हैं और antigens को clear करने में या उनको destroy करने में हमारी help करते हैं PRR, pathogen recognition receptor है यह innate immune system के receptors हैं जो बहुत तरह की cell पे पाया जाते हैं इंडिटी हमारी जो normal cells होती हैं जैसे की epithelial cells या endothelial cells यह उनके surface पर भी मिल सकते हैं यह जब भी कई foreign particle हमारी body के अंदर आता है चाहे वो bacteria हो, virus हो या fungi हो उसके surface पर मुझूद कुछ molecules को पचान लेता है वो molecules जो हमारे body के cells की उपर नहीं होते हैं मतलब PRR, self और non-self के बीच में recognition करने में help करता है PRR, pathogen recognition receptors की कावि सारे examples होते हैं जिनमें से एक सबसे famous है, tall like receptor यह जिन molecules को पचानते हैं pathogen के surface पर या उनके अंदर उन molecules को हम लोग PEMP कहते हैं PAMP pathogen associated molecular pattern अब जैसे peptidoglycan जो cell वाले जो nag और name की बनी होती है यह तो क्यों बैक्टिरा मिलती है हमारी body की किसी cell में नहीं मिलती तो PRR, peptidoglycan को as a PEMP पचान सकते हैं या फिर bacteria में पाया जाने वाले flagelline protein से बने वे flagella जो कि हमारी cell में नहीं मिलते तो basically PRR ऐसे molecules हैं जो foreign cells को इस base पर पचानते हैं कि वो molecules हमारे surface पर नहीं होते जब भी कई bacteria हमारे अंदर आता है तो उस bacteria के उपर काफि सारे molecules जिने हमारा system as a epitope पचान सकता है और similarly इसके surface पर ऐसे molecules भी हैं जिसे PRR ऐसे PEMP रिकोगनाईज कर सकते हैं indeed complement भी ऐसे molecules हैं जो इने पचान सकते हैं और complement direct इनके surface से bind कर सकते हैं complement का bind करना अपने आप में declaration है कि जिस organism के उपर bind है organism हमारी body का part नहीं है और इसको destroy होना चाहिए एक बार complement कर गए या फिर इस bacteria के surface के molecules को हमारे antibody ने पैचान लिया या फिर PRR ने इसके किसी surface को पैचान लिया as a PEMP तो हमारी B cell activate हो जकती है बशरते के सारे molecules B cell के उपर हो जैसी activation होता है तो IgM, IgD message देते है SRC family kinase को कि हमने एक antigen पकड़ लिया है और मत भूलेगा कि इसमें complement का binding भी बड़ा important role play करता है अगर अकेला BCR की component signaling कर रहे हैं तो signaling होगी लेकिन अगर CR2 और PRR भी आ जाएं इस interaction में तो signaling ज़्यादा अच्छी होती है SRC family kinases इस message को देते है IG alpha, IG beta को और IG alpha, IG beta signal transduction pathways initiate करता है B cell के अंदर यहां एक साथ कई सारी pathways शुरू होती है ऐसी pathways जो different array के secondary messengers बनाती है जैसे की DEG, calcium आया या फिर ये RAS GTP जैसे molecules पर activate करती है इसे PIP या फिर protein kinase A या फिर map kinase वाली pathways शुरू होती है और उनसे message आता है nucleus के अंदर तक जहां कुछ transcription factor जैसे की N fat, NF kappa B और EP1 ये express होना शुरू आते हैं और ये transcription factor यहां gene को control करेंगे और कुछ genes off हो जाएंगे और कुछ genes on हो जाएंगे ये जो बदलावा gene expression का pattern है इसकी वज़े से अब ये B cell activate हो जाएंगे और ये अपने आपको convert करेगी ऐसी B cell में जो different तरह के function कर सकती है इसको कहते है हम लोग B cell activation लेकिन ये process इतनी simple है नहीं जब bone marrow से हमारी naive B cell बनके आती है तो हमारे पास बहुत तरह के antibody present करने वाली B cell होती है एक B cell पर एकी तरह के antibody होते है और वो एकी तरह के affinity show करते है ये double positive IgM, IgD positive B cells bone marrow से निकल करके lymph node में पहुंचती है और lymph node में जब कभी antigen आता है तो जो B cell उस antigen से bind करेगी उसके surface पर कुछ receptors बनने शुरू आते है वो receptor जो T helper cells है मिलने वाले cytokines को पचानते है और वो activate हो जाते है केवल वही cells activate होती है जिन cells ने antigen को bind किया है successfully और इस तरह के से एक ही particular B cell के काफ़ सारे clone बनने शुरू जाते है mitosis के दुवारा divide उपर के इस process को हम लोग clonal selection बोलते है यहां जो B cell का number बढ़ रहा है इसको हम लोग proliferation कहते है और फिर यह B cell अपने आपको differentiate भी करती है अलग-अलग type की और दूसरी B cells में जैसे कि कुछ B cells अपने आपको convert कर सकती है plasma B cell में B cell की वो form जो antibody बना करके secret कर सकती हो उसको हम लोग plasma B cell कहते है अभी तक जितने भी B cell हम लोगों ने देखी है इन सभी में membrane bound antibody है लेकिन plasma cell alternate splicing की वज़े से अब ऐसे antibody बनाने लगती है जो cell से बन करके बाहर आते है सबसे पहले बनने वाले antibodies में से एक है IgM जब कभी antigen हमारी body में पहली बार आता है तो उसे हम लोग primary response कहते है और primary response होते ही जो पहले antibody बनते हैं वो IgM आम तोर पे antigen के आने से लिकरके और antibody बनने तक के बीच में तकरीबन 7 दिन के आसपास का time लगता है IgM 10 antigen binding site लिए हुए है 5 antibody molecule एक साथ जुड़े हुए यहाँ antibody की affinity antigen के लिए ज्यादा अच्छी नहीं होती क्योंकि यहाँ binding site 10 है इसलिए IgM की avidity जो की total binding capacity होती है वो काफी अच्छी है और इसलिए IgM शिरुवात में बनाए जाते है तक कि यह हमारी body में secret हो जाए और हमारी body में तमाम इसों में फैल करके जहाँ जहाँ antigen से उससे bind करके उसको neutralize कर दे उसको हमारी cell के अंदर गुसने ना दे यहाँ तक कि यह उन antigen को complement के दुबारा clear करवाने में भी help करें इसके लाब कुछ B cell ऐसी भी होती है जो activate करके अपने आपको और दूसरी तरह की cells में करवा करती है लेकिन इसके लिए और cytokines की जूर्थ होती है जैसे के interferon gamma और IL-4 इससे different तरह की plasma B cell बनती है और यह plasma B cell different तरह के antibody बनाते है जितने भी antibody बनाएंगे सब antibody same उसी antigen को पचान रहोंगे लेकिन antibody की class अलग लग होंगे जैसे कि IgG purpose यह है कि अब हमें अलग अलग तरीके से antigen से लड़ना है तो IgG जो की हमारी body में सबसे ज़्यादा बनने वाले antibody हैं और यह सबसे लंबी उमर के भी होते हैं बहुत इस्टेबल होते हैं 23 दिन के आसपास की इनकी half life होती है और यही है जो हमारे effector antibody के रूप में जाने आते हैं यह antibodies जहां जहां antigen से हैं वहां bind करेंगे antigen से और उनका phagocytosis के दुवारा clearance करवाने में help करेंगी जिसे हम लोग optionization कहते हैं यह antigen से bind करके compliments को भी activate कर सकते हैं जिसे हम compliment activation कहते हैं और इसके लावा यह antigen से bind करके ADCC नाम की एक process भी कर सकते हैं जिसमें antigen antibody complex को पैचान करके neutrophil, mast cells बगर आती हैं और जिस जगह पर यह antigen antibody complexes हैं वहां बहुत सारे cytolytic chemicals बना-बना कर छोड़ देती हैं यह chemicals जो antigen हैं उसको destroy कर सकते हैं इसके लावा IgA बनाने वाली plasma B cell बन सकती हैं IgA हमारी body के secretions में बाहर आ जाता है जैसे कि mucus में, mother के milk में indeed मा के दूद से मिलने वाली immunity में IgA ही है और यह खास source है antigen के neutralization में रोलने बाता है इसके लावा कुछ B cell ऐसी भी बन जाती हैं जो IgE बनाने लगती हैं और IgE भी master cell के degranulation में या neutrophil के degranulation में रोलने बाता है इंडिट बहुत सारे allergic reactions में IgE के रोल देखने को मिले हैं हमें इसलिए हम इसे antibody of allergy भी कहते हैं जैसे हमारी body के अंदर कई बार worms बन जाते हैं उन worms से लड़ने के लिए भी IgE help करता है IgG प्लेसेंटा में mother embryo के barrier को पार कर सकता है इसलिए मा से fetus को मिलने वाली immunity IgG की वज़े से होती है IgG, optionization, A, D, C, C मतलब antibody dependent cellular cytodoxicity neutralization of antigen ऐसा कि antigen से bind कर जाए और उसे cell के अंदर entry ना करने दे complementic activation, इन सब functions के लिए जाना जाता है IgE, secretory antibody है हमारे intestine के lumen में, mucus में मा के दूद में IgE secret होता है और इसका purpose, antigen neutralization है IgE, antigen से bind करके master cell और neutrophil का degrenulation कर सकता है इसलिए ADCC में IgE काफी रोल निवाता है जब कभी एक B cell से अलगलग तरह की B cell बने जो same affinity वाले लेकिन different class के antibody बना शुरू करते है तो इससे हम बोलते है isotype switching क्योंकि हैं सभी classes को antibody की हम लोग isotype करते हैं, इसके लावा कुछ B cells अपनी affinity antigen के लिए बढ़ाती है somatic hypermutation के दुआरा सिर्फ variable region में बदलावला करके अगर high affinity antibody बनने शुरू हो जाते हैं तो इन में से कुछ B cell plasma B cell में convert हो करके high affinity IgG बना करके हमारी body fluids में secret कर देंगी इससे हम लोग affinity maturation करते हैं similarly इनी B cell में से जिनके पास high affinity Ig बनाने की ability थी कुछ B cell select हो जाएंगी as a memory B cell इनका basic purpose होगा कि जब कभी दूसरी बार antigen आएगा जिसे हम बोलेंगे secondary response तो ये immediately उस antigen को पचानके बेना time गवाए अपने number बढ़ाएंगी proliferation करेंगी differentiation करेंगी और plasma B cell बना करके large quantity में antibody बनाना शुरू कर देंगी जहाँ primary response में 7 दिन लगते हैं और इंडे demon system जादा देर तक रखता है अब देखो यार आसान ते कुछ है नहीं no doubt ये वाला part तुम तुम तुरा tough भी लगा होगा और समझने में दिक्कत भी आई होगी बर समझदार EC में कि अपनी copy pan लो और इस part को दुबारा से देखो जब तक तुम अपने हाथ नहीं चलाओगे इस बात पर काबू नहीं पाओगे कोशन तो यहां से पकाएंगे नंबर देखे जाएंगे चलो फिर आगे बढ़ो iFly की classes में हम लोग ऐसे ही बहुत सारे topic को आसान कर लेते हैं उनके नक्षे create कर लेते हैं और जान लेते हैं कि चीज कैसे काम करती है यह classes online होती है आपके घर से होती है जब आपको सुईदा हो तब होती है इन classes के दुवारा आप net, gate ICMR, DBT, select ARS जैसे exam के लिए qualify कर सकते है तो इसके अलावा MSC entrance के exam JNU के लिए और IIT के लिए भी prepare कर सकते है classes join करने के लिए आप मुझे whatsapp कर सकते है 9013902981 अगर ये वीडियो पसंद आया तो शेर कीजिए इसे अपने दोस्तों के साथ लाइक कीजिए वीडियो को और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए पैल के साथ फिलाल तो चलो, मैनत करो रिविजन करो और लगे रो बाइ